नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। अगर आप भी जॉब प्राप्ति के लिए प्रयासरत हैं या आप कोई एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, इंटरव्यू में देने जा रहे हैं, आप चाहते हैं कि एग्ज़ाम में आपको सफलता मिले, आप बेस्ट दें अपना, तब जब भी आपका एग्ज़ाम हो या इंटरव्यू में जाना हो, उसके पहले ठीक जो सोमवार पड़े, याद रखिए, ठीक पहले जो सोमवार आए उस दिन एक प्रयोग आप ज़रूर कर लें। और ये प्रयोग गुरुदेव ने अपने कथा में बताया है। तो अगर आप भी गुरुदेव को मानते हैं तो प्लीज़ वीडियो को पसंद आए, आपका काम हो जाए, नौकरी लग जाए, तब आप लाइक कर सब्सक्राइब करें। तो हम शुरुआत करते हैं। तीन प्रयोग आज हम आपको बताएँगे। तीनों ही प्रयोग गुरुदेव ने ही अपनी वीडियो में बताया है। और पहला प्रयोग है गन्ने का रस का। गन्ना तो आपको पता होगा, इख जिसको कहते हैं, इख का रस दो लोटे में लेकर शिव जी के पास के किसी भी मंदिर में चल जाए। याद रखिए, अब आपका एग्जाम है, मान लेते हैं बृहस्पतिवार गुरुवार के दिन, अब इसके पहले जो सोमवार आएगा उस दिन आपको ये प्रयोग करना है। कहने का मतलब जब एग्जाम हो उसके ठीक पहले पड़ने वाले सोमवार को करना है। दो लोटा में इक का रस ले लें। अब आप आधा लीजिए या भरा हुआ लीजिए, ये आपकी इच्छा पर है। दो लोटा में लेकर जाएं शिव जी के मंदिर, त्रिपुरा सुंदरी का नाम लेकर दोनों हाथों में एक लोटा, एक एक लोटा ले लें और शिवलिंग पर दोनों ही हाथों से इक का रस, गन्ने का रस शिवलिंग पर समर्पित कर दें और भगवान से प्रार्थना करें कि आप जो एग्जाम देने जा रहे हैं, जो इंटरव्यू देने जा रहे हैं, उसमें आपको सफलता मिले, जॉब की प्राप्ति हो। जरूर होगी, दिल से कीजिएगा। इसके बाद हम आपको एक और प्रयोग बताएंगे और ये प्रयोग है काला तिल का। काला तिल तो आपको पता है ना, काला तिल अभी ठंडे के मौसम में आप लड्डू भी खाते होंगे। काला तिल थोड़ा सा ले लें, थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा, इसको पीस लें। पीसने के बाद एक लोटा जल ले लें। ये प्रयोग आप किसी भी शनिवार के दिन कर सकते हैं। जल में इस तिल को डाल दें, पिसा हुआ तिल को, और किसी भी जो एग्जाम दे रहे हैं, जिनको नौकरी चाहिए, याद रखिए वही करेंगे ये प्रयोग। किसी भी बिल्व पत्र का पेड़ या बरगद का पेड़ के जड़ में इस जल को आप आ, किसी एक पेड़ के जड़ में आप समर्पित कर दें शनिवार के दिन। ये प्रयोग लगातार कम से कम आप सात शनिवार कीजिए, आपको इसके रिजल्ट ज़रूर मिलेंगे। और प्रार्थना कीजिएगा कि आपको जॉब में सफलता चाहिए, आप चाहते हैं आपको जॉब मिल जाए। मेहनत भी करना है, सिर्फ भगवान भरोसे नहीं, मेहनत भी कीजिए। आप मेहनत करेंगे फिर भगवान आपके साथ हैं। तो काला तिल पीस कर लोटे में डालना है और ले जाकर आपको जो बिलपत्र का पेड़ है अगर आपके आसपास है तो वहाँ पर डाल दीजिए या फिर बरगद के पेड़ के जड़ में डाल दीजिएगा। तीसरा प्रयोग, तीसरा प्रयोग बहुत खास है। ये प्रयोग आप जो भी बच्चे एग्जाम देने जा रहे हैं, खासकर वही करना है, उन्हीं को करना है।
जो बच्चे एग्ज़ाम दे रहे हैं, जिनको इंटरव्यू में सफलता चाहिए, परीक्षा में सफलता चाहिए। अब कई बार होता है बच्चे घर से दूर रहते हैं, वहाँ पर रहकर तैयारी कर रहे हैं, वहाँ से एग्ज़ाम वगैरह दे रहे हैं, तब ऐसे में तब उनकी माँ कर सकती है ये प्रयोग। माँ, पिता, भाई, बहन कर सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि आप स्वयं करें। एक धतूरा ले लें, धतूरा का फल आपको आसपास मिल जाएगा। शिव जी को सबसे प्रिय है धतूरा। और ये प्रयोग कब करेंगे? किसी भी सोमवार के दिन कर सकते हैं, या फिर जिस दिन आप परीक्षा देने जा रहे हैं, इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, उसी दिन कर लीजिए। पास के किसी भी शिव जी के मंदिर में चले जाइए एक धतूरा लेकर, कुछ मत ले जाइए, सिर्फ एक धतूरा। संभव हो तो एक लोटा जल ले ले, नहीं संभव हो वो भी मत ले, सिर्फ धतूरा लेकर चले जाएं शिव जी के मंदिर में। अपना नाम बोलें, धतूरे को हाथ में लेकर अपने गोत्र का नाम बोलें, शिव जी के सामने बोलना है, अंदर मत रखिए, बोलिए। आप अपना नाम बताइए, धीरे धीरे बोलिए, लेकिन बोलिए। अपने गोत्र का नाम बताइए और शिवलिंग पर धतूरा को रख दें। फिर भगवान से प्रार्थना करें कि हमें सफलता दिला दो, हमें जॉब चाहिए, हम, हम आज एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, हमारा इंटरव्यू है, हम चाहते हैं हम सफल हो जाएं। और ये प्रयोग एक दिन नहीं करना, बल्कि सवा महीने का ये चालीस दिन का प्रयोग है। संभव हो तो चालीस दिन लगातार करें। आप खुद नहीं कर सकते, आपके घर का कोई भी सदस्य करेगा, इसके फल आपको मिलेंगे। गुरुदेव ने अपनी कथा में बताया है। तो हम आपसे विदा लेते हैं। अगले वीडियो में हम और भी प्रयोग लेकर आएंगे। आप अपनी सुविधा अनुसार कोई भी एक प्रयोग कर सकते हैं, आप चाहे तो सारे कर सकते हैं। अगर आपको पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपनों से शेयर कीजिए और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा। धन्यवाद।